दोस्तों, टीवी इंडस्ट्री की चुनिंदा खूबसूरत जोड़ियों में से एक रही है Rubina dilaik और Abhinav Shukla की जोड़ी, जो बिग बॉस 14 के घर में एंट्री लेने के बाद से ही एक बार फिर लाइमलाइट का चेहरा बन बैठे थे। जो अपने रिश्ते को लेकर इस जोड़ी ने ये तक खुलासा कर दिया था कि ये डाइवोर्स भी लेने वाले हैं। लेकिन अब जहां बिग बॉस के घर से Abhinav Shukla बाहर हो चुके हैं, तो वहीं कुछ समय पहले ही जब अभिनव से Rubina dilaik के साथ उनके होने वाले तलाक के बारे में पूछा गया, तो इन्होंने अपनी तलाक की बात को लेकर कुछ ऐसी बातें कह डाली जिन्हें जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, Abhinav Shukla ने अपने डाइवोर्स के बारे में एक जबरदस्त बयान दिया है जिसने सभी को चौंका दिया है। तो देर ना करते हुए चलिए जानते हैं कि आखिरकार Abhinav Shukla ने ऐसी कौन सी बातें कही हैं अपने डाइवोर्स को लेकर। लेकिन इससे पहले इस खूबसूरत जोड़ी के लिए एक लाइक तो बनता है। इस बात से तो आप सभी वाकिफ हैं कि साल 2018 में शादी के बंधन में बंधने वाली खूबसूरत जोड़ी Rubina dilaik और Abhinav Shukla ने बिग बॉस 14 के घर में स्टार्टिंग में ही एंट्री ले ली थी, जहां शो के कुछ दिन बीत जाने के बाद ही इस जोड़ी ने अपने बीच के रिश्ते को लेकर ये खुलासा किया था कि शादी के बाद से ही दोनों के बीच आपसी मतभेद इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं कि अब नौबत तलाक लेने की आ चुकी है। साथ ही उन्होंने बताया था कि बिग बॉस के घर में एंट्री लेने का मकसद भी हमारी पर्सनल लाइफ को एक मौका देना था, जहां इस जोड़ी ने अपने इस रिश्ते को खत्म करने से पहले नवंबर तक का टाइम सेट किया था और इसी के चलते बिग बॉस के घर में दोनों के बीच नोकझोंक भी देखने को मिली। लेकिन जहां Rubina dilaik अभी भी शो का हिस्सा बनी हुई हैं, तो वहीं Abhinav Shukla शो से बाहर हो चुके हैं, जिसके बाद से ही Abhinav Shukla से उनके तलाक के बारे में ढेरों सवाल पूछे गए कि क्या Abhinav Shukla और Rubina तलाक लेंगे या नहीं। तब Abhinav Shukla ने इस सवाल का करारा जवाब देते हुए टाइम्स ऑफ इंडिया को बताया कि there is no divorce happening. Show में साथ वक्त गुजारने के बाद अब हम ये फैसला कर चुके हैं कि हम एक दूसरे से अपनी राहें अलग नहीं कर रहे। बिग बॉस के घर ने हम दोनों के बीच पैदा हुई गलतफहमी को पूरी तरह से खत्म कर दिया है और ये एहसास दिलाया है कि लाइफ में थोड़ी बहुत अनबन चलती रहती है, लेकिन इसका मतलब तलाक लेना बिल्कुल भी नहीं। और इसीलिए Rubina और मैं ये फाइनल डिसीजन ले चुके हैं कि अब हम अपनी लाइफ को एक नया मौका देंगे और सभी तरह की गलतफहमियों को दूर करेंगे। वेल, यही बयान देते हुए Abhinav Shukla ने ये साफ कर दिया कि अब खूबसूरत जोड़ी Abhinav Shukla और Rubina dilaik एक दूसरे से अलग नहीं हो रहे, जिसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि अभिनव किस तरह से शो के बाहर से ही अपनी पत्नी Rubina को शो का खिताब जीतने के लिए चीयर अप कर रहे हैं। तो दोस्तों, Rubina और Abhinav Shukla का ये डाइवोर्स का मामला तो सुलझ चुका है। वेल, आप बिग बॉस 14 का ताज किस फाइनलिस्ट के सर देखना चाहेंगे, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ ही छोटे पर्दे से जुड़ी और भी धमाकेदार खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।